नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में बिना किसी एडवर्टीजमेंट के पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। Study for civil services को यूट्यूब में follow करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। Study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं आप। ये मेरा पर्सनल नंबर है, इस पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं seven eight three six nine two six one.
Hello friends, welcome to study for civil services. दोस्तों ये उत्तराखंड स्पेशल सीरीज़ का थर्ड वीडियो है और इस वीडियो में हम लोग उत्तराखंड static gk को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स इससे पहले के दो वीडियो में ऑलरेडी हम लोग उत्तराखंड static gk को डिस्कस कर चुके हैं और आज ये उत्तराखंड static gk के लिए तीसरा वीडियो है। Okay friends, so let's start. तो आज का टॉपिक है friends nicknames of the famous people of Uttarakhand. Uttarakhand में जो लोकप्रिय या सुप्रसिद्ध व्यक्ति हैं, व्यक्तित्व हैं, उनके कुछ निकनेम हैं, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पहले भी यहाँ से क्वेश्चंस बन चुके हैं। तो सबसे पहले लिस्ट में जो पहला नाम है फ्रेंड्स वो है जिया रानी का। जिया रानी का निकनेम है लक्ष्मी बाई ऑफ कुमायूं। ध्यान रखिएगा, जिया रानी का निकनेम है लक्ष्मी बाई ऑफ कुमायूं। उसके बाद है टीलू रौतेली। टीलू रौतेली का जो निकनेम है वो है queen of Jhansi of Garhwal. ये टिक आप कह सकते हैं निकनेम है या टाइटल है the queen of Jhansi of Garhwal. ये किसका टाइटल है? टीलू रौतेली का, ठीक है। उसके बाद है फ्रेंड्स लिस्ट में अगला नाम थागुली देवी। थागुली देवी का निकनेम है तिनचारी माई। ध्यान रखिएगा, थागुली देवी का निकनेम है तिनचारी माई। उसके बाद है आपका गौरा पंत, इनका निकनेम है शिवानी। गौरा पंत का निकनेम है शिवानी। सतपाल सिंह रावत, इनका निकनेम है सतपाल महाराज, ठीक है। इंद्रमणि बादोनी, इनका निकनेम है गांधी ऑफ उत्तराखंड। ध्यान रखिएगा, गांधी ऑफ उत्तराखंड आपके इंद्रमणि बादोनी है। उसके बाद है आपका विशेश्वर दत्त सकलानी। विशेश्वर दत्त सकलानी का निकनेम है ट्री मैन ऑफ उत्तराखंड। ध्यान रखिएगा, विशेश्वर दत्त सकलानी का निकनेम है tree man of Uttarakhand. Anusuiya Prasad Bahuguna, इनका निकनेम है चाणक्य और इसके अलावा गढ़केसरी ऑफ काली कुमायूं। ध्यान रखिएगा, गढ़केसरी ऑफ काली कुमायूं या फिर चाणक्य, ये किसका टाइटल है या निकनेम है? अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा का। इसके बाद है आपका महावीर त्यागी, इनका निकनेम है सुल्तान ऑफ देहरादून। महावीर त्यागी का निकनेम है सुल्तान ऑफ देहरादून। नारायण दत्त तिवारी, इनका निकनेम है विकास पुरुष। ध्यान रखिएगा, नारायण दत्त तिवारी या एन डी तिवारी आप कह सकते हैं, इनको बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं ये, विकास पुरुष, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स पंडित गोविंद वल्लभ पंत, इनका निक नेम है son of Himalaya. Son of Himalaya ये किसका निक नेम या टाइटल है? पंडित गोविंद वल्लभ पंत का। उसके बाद हेमावती नंदन बहुगुणा, इनका निक नेम है हेमवती नंदन बहुगुणा का निक नेम है सन ऑफ अर्थ। जिस तरह सन ऑफ हिमालय किसका टाइटल है? पंडित गोविंद वल्लभ पंत का, ठीक उसी तरह सन ऑफ अर्थ टाइटल है हेमवती नंदन बहुगुणा का। इसके बाद फ्रेंड्स श्रीधर किमोठी, इनका टाइटल या निक नेम है आजाद। ध्यान रखिएगा, श्रीधर किमोठी इनका टाइटल है या निक नेम है आजाद। शेर सिंह पंगती, शेर सिंह पंगती का निक नेम है जोहर ऑफ जौहारी। ध्यान रखिएगा, जोहर ऑफ जौहारी ये किसका निक नेम है? शेर सिंह पंगती का। उसके बाद है डॉक्टर पीताम्बर अवस्थी, इनका निक नेम है नाशा मुक्त अवस्थी। ध्यान रखिएगा, नशा मुक्त अवस्थी भी हम कह सकते हैं, नशा मुक्त अवस्थी, नाशा नहीं होगा, नशा मुक्त अवस्थी, ध्यान रखिएगा, डॉक्टर पीताम्बर अवस्थी का निकनेम है। उसके बाद है आपका गंशी ताशी, इनका निकनेम है एवरेस्ट ट्विंस। गंशी ताशी किसका निकनेम है? ए, मतलब गंशी ताशी का निकनेम है एवरेस्ट ट्विंस, ठीक है। उसके बाद है आपका मीनाक्षी खाती, मीनाक्षी खाती का निकनेम है Aipan girl of Kumaon. Aipan girl of Kumaon किसका टाइटल या निकनेम है? मीनाक्षी खाती का। मनीष पंत का निकनेम है मेडिसिन मैन। जीत सिंह नेगी का निकनेम है गढ़वाली सहगल। इंदर सिंह बिष्ट का निकनेम है एप्पल मैन, ठीक है। तो ट्री मैन ऑफ उत्तराखंड या फिर medicine man, Garhwali Sehgal, apple man, apple man आपका निकनेम है इंदर सिंह बिष्ट का। उसके बाद है आपका लोक रत्न पंत। लोक रत्न पंत का निकनेम है जिमानी। ध्यान रखिएगा, लोक रत्न पंत का निकनेम है जिमानी। उसके बाद है आपका गौरी दत्त पांडे। गौरी दत्त पांडे का निकनेम है गोरदा। उसके बाद आपका ऑलरेडी हम लोगों ने बात कर ली है जिया रानी की। जिया रानी के आप कह सकते हैं ये भी एक निकनेम है पिंगाला और प्योनला, ठीक है। जिया, जिया रानी का ही टाइटल या निकनेम है ये। एक जिया रानी का निकनेम हमने ऊपर और देखा है, ठीक है। आयरन पंत, आयरन पंत का निकनेम है डॉटर ऑफ अल्मोड़ा। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आयरन पंत का निकनेम क्या है? Daughter of, daughter of Almora. उसके बाद है आपका कर्णावती, इनका निकनेम है नागकटी रानी। कर्णावती का निकनेम क्या है? नागकटी रानी, ठीक है। उसके बाद है आपका miss Catherine Heliman. Miss Catherine Heliman का निकनेम है सारला बहन, ठीक है। इनका निकनेम क्या है? सारला बहन। गौरा देवी, इनका निकनेम है चिपको वुमेन।
ठीक है, उसके बाद आपका कल्याण सिंह रावत का निकनेम है मैती। शिव प्रसाद दबराल, इनका निकनेम है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड, इंपॉर्टेंट है। शिव प्रसाद जो दबराल है इनका निकनेम है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड। उसके बाद है आपका माधो सिंह भंडारी। माधो सिंह भंडारी का निकनेम है, अ, गर्व भंजक। गर्व भंजक इनका निकनेम है, टाइटल है, ध्यान रखिएगा माधो सिंह भंडारी का। बद्रीदत्त पांडे का निकनेम है कुमायूं केसरी, ये हम लोगों ने पहले भी बात की थी। बद्रीदत्त पांडे का निकनेम है कुमायूं केसरी। उसके बाद हर्षदेव औली का निकनेम है मसूलनी या लियोन, मसूलनी या लियोन। आगे बढ़ते हैं लिस्ट में फ्रेंड्स, मुकुंद राम बथवाल। मुकुंद राम बदथवाल का निकनेम है दैवाज्ञा, ठीक है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। शिव प्रसाद दबराल का निकनेम यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, अ, छरन। शिव प्रसाद दबराल का निकनेम है छरन। उसके बाद है आपका गिरीश तिवारी। गिरीश तिवारी का निकनेम है गिरदा। हेनरी रामजे का निकनेम है किंग ऑफ कुमायूं। नैन सिंह रावत, नैन सिंह रावत का निकनेम है मौलिक पंडित। नैन सिंह रावत का निकनेम क्या है? मौलिक पंडित। सुरेंद्र सिंह भंडारी का निकनेम है उत्तराखंड एक्सप्रेस। सुरेंद्र सिंह भंडारी का निकनेम है Uttarakhand express. James Edward Corbett, इनका निकनेम है Gora Brahman, the man eater of Kumaon. दो निकनेम है, एक है आपका गोरा ब्राह्मण और एक है the man eater of Kumaon. किसके निकनेम से हैं? जे-, जेम्स एडवर्ड कॉर्बेट के। दिव्या रावत, इनका निकनेम है मशरूम लेडी या मशरूम गर्ल। ध्यान रखिएगा, मशरूम लेडी लिखा हो या मशरूम गर्ल लिखा हो, ये निकनेम किसके हैं? दिव्या रावत के। उसके बाद है आपका फ्रेडरिक, इनका निकनेम है the king of Harsil. Frederick का निकनेम है किंग ऑफ हर्षिल। मधुमिता विष्ट, इनका निकनेम है बैडमिंटन क्वीन। ठीक है, मधुमिता विष्ट का निकनेम है बैडमिंटन क्वीन। और कबूतरी देवी, इनका निकनेम है तीजन बाई ऑफ उत्तराखंड। कबूतरी देवी का निकनेम है तीजन बाई ऑफ उत्तराखंड। और रमेश भतेजा, इनका निकनेम है टॉयलेट मैन। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रमेश भतेजा का निकनेम है टॉयलेट मैन। तो इस लिस्ट को आप एक दो बार देखिएगा, आई होप कि आपको याद हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगली लिस्टिंग है हमारी popular nickname of cities of Uttarakhand. तो उत्तराखंड के कुछ शहर हैं, उनके भी कुछ निकनेम हैं और इनसे भी क्वेश्चंस पहले बन चुके हैं। जैसे काठ गोदाम जो शहर है, इसका निकनेम है गेटवे ऑफ कुमायूं। काठ गोदाम का निकनेम है गेटवे ऑफ कुमायूं। नैनीताल, इसका निकनेम है सिटी ऑफ लेक्स, ये हम लोगों ने पहले भी बात की है। नैनीताल का निकनेम है, अ, सिटी ऑफ लेक्स। उसके बाद आपका मंसूरी, मंसूरी का निकनेम है क्वीन ऑफ माउंटेन्स।
कौसानी, इसका निक नेम है स्विट्जरलैंड ऑफ इंडिया। ये पॉइंट्स ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पहले भी उत्तराखंड static gk में। कौसानी इसका निक नेम क्या है? स्विट्जरलैंड ऑफ उत्तराखंड। अल्मोड़ा का निक नेम है सिटी ऑफ बाल मिठाई, है ना। तो ये सारी पॉइंट्स हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, अब तक हम लोगों ने यहाँ पर जो डिस्कस किए हैं। सिटी ऑफ बाल मिठाई किसका निक नेम है? अल्मोड़ा का। उसके बाद आपका हरिद्वार, हरिद्वार का निक नेम है तीर्थनगरी या गंगा द्वार। पिथौरागढ़ का निकनेम है मिनी कश्मीर या सोअर। द्वारहाट इसका निकनेम है city of temples. Ranikhet Lansdowne, ध्यान रखिएगा इसका निकनेम है हेरिटेज सिटी, इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रखिएगा। रानीखेत या लैंसडाउन इसका निकनेम है हेरिटेज सिटी। ऋषिकेश इसका निकनेम है आपका संता नगरी। हरिद्वार का देखिए एक और निकनेम है कुंभ नगरी, तो हरिद्वार का तीर्थ नगरी, गंगा द्वार या कुंभ नगरी, ठीक है। चमोली का निकनेम है अलकापुरी। तो यहाँ पर हमारे इंपॉर्टेंट सिटीज की लिस्टिंग खत्म हो जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स से उत्तराखंड स्टेट से रिलेटेड कुछ important science technology and environment के ऊपर फैक्ट्स को हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले स्टेट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पॉलिसी 2018 ये बनाई गई थी किस लिए, इसको ऑब्जेक्टिव क्या था मैं आपको, अ, सार बता दे रहा हूँ इसका कि बेसिकली यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट होता है उसको अट्रैक्ट किया जा रहा था स्टेट में, ताकि आईटी सेक्टर आप कह सकते हैं इंप्रूव कर सके और जो वहाँ के यूथ हैं उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ उत्तराखंड स्टेट में ही प्रोवाइड किया जा सके। तो इस भावना के साथ स्टेट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पॉलिसी 2018, अ, बनाई गई थी और कम्युनिकेशन सिस्टम को माउंटेनियस रीजन में इंप्रूव करने के लिए, या आप कह सकते हैं स्टेट के जो रिमोट एरियाज हैं वहाँ पर कम्युनिकेशन सिस्टम इंप्रूव करने के लिए फर्स्ट राइट ऑफ वे 2018 पॉलिसी इशू की गई थी डिपार्टमेंट ऑफ आईटी या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा। इस पॉलिसी गाइडलाइंस में ये चीज़ें भी मेंशन थी कि स्टेट में कम्युनिकेशन को और बेटर बनाने के लिए मोबाइल टावर्स स्टेट में जगह-जगह लगाए जाएं, साथ ही साथ ऑप्टिकल फाइबर भी बिछाने का इसमें प्रावधान किया गया था। तो ये तो कुछ सार था इंपॉर्टेंट। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं या कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनको हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जैसे न्यू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पॉलिसी जो थी वो स्टेट में इशू की गई थी नवंबर 2018 में, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। स्टेट डाटा सेंटर या फिर IT incubation centre and state wide area जिसको स्वान सेंटर भी कहा जाता था, ये कहाँ पर लोकेटेड है? आईटी पार्क में लोकेटेड है, देहरादून में, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद drone and cyber, uh, security training and research centre has started information technology Bhawan from ninth July 2018। ध्यान रखिएगा 9 जुलाई 2018 से drone and cyber security training and research centre को स्टार्ट किया गया था आईटी भवन में, ठीक है। उसके बाद आपका इसी में अगला पॉइंट आता है, स्टेट डाटा सेंटर को लॉन्च किया गया था 26 नवंबर 2018 को। स्टेट गवर्नमेंट आईटी एकेडमी जो आपकी लोकेटेड है या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एकेडमी कहाँ पर लोकेटेड है स्टेट गवर्नमेंट की, उत्तराखंड स्टेट की, तो आपकी हल्द्वानी या नैनीताल, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है इसी में कि Microsoft academy centre by IT, ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो ये आपका हर्मिटेज भवन नैनीताल में लोकेटेड है। IT academy by HP company, ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो नरेंद्र नगर टेहरी में लोकेटेड है IT academy by HP company. उसके बाद बायोटेक्नोलॉजी पार्क या बीटी पार्क कहाँ पर लोकेटेड है? तो पंतनगर या पंतनगर में लोकेटेड है और हम कह सकते हैं पतवादार नगर, पतवाद नगर नैनीताल। ठीक है, तो दो जगह बायोटेक्नोलॉजी पार्क हैं उत्तराखंड में, एक आपका है पंतनगर में और एक है आपका पतवाद नगर में नैनीताल में। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है इसी में selected by the centre to make solar city, तो किस शहर को या किस जिले को सेलेक्ट किया गया है सोलर सिटी बनाने के लिए? तो वह आपका देहरादून। उसके बाद है ई गवर्नेंस ईयर सेलिब्रेट कब किया, किया जाता है उत्तराखंड राज्य में? तो 2001 को सेलिब्रेट किया गया था ई गवर्नेंस ईयर, या आप कह सकते हैं 2001 को ई गवर्नेंस ईयर की तरह सेलिब्रेट किया गया था। अगला पॉइंट है इसमें फ्रेंड्स कि Uttarakhand council of science and technology, इसको स्टेब्लिश किया गया था देहरादून में 21 फरवरी 2005 को। उत्तराखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, जिसको यूएसईसी भी कहा जाता था, ये आपका देहरादून में स्टार्ट किया गया है 21 सितंबर 2005 को। तो 21 फरवरी 2005 को आपका बनाया गया था state council of science and technology या फिर Uttarakhand council of science and technology, और 21 सितंबर 2005 इसमें शुरू किया गया था उत्तराखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है इसमें कि Uttarakhand state council for science and technology, इसको स्टार्ट किया गया था देहरादून में since 2005। Uttarakhand centre for science education and research, जिसको यूएसएआरसी भी कहा जाता था, इसको देहरादून में स्टार्ट किया गया है 2 फरवरी 2006 से। तो डेट्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं स्टेट स्पेसिफिक में, आपसे कई कई बार एग्जाम में पहले भी पूछी गई हैं, सारे पॉइंट्स यहाँ पर इंक्लूड करके हम चल रहे हैं। Software technology park of India, ध्यान रखिएगा ये इंडिया स्तर का है, राष्ट्रीय स्तर का सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है जो कि आपका सेलाकुई देहरादून में मौजूद है। उसके बाद है information technology park, IT park, ये आपका सहस्त्रधारा रोड देहरादून और पंतनगर यहाँ पर मौजूद है। स्टेट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बिल्डिंग ये आपकी लोकेटेड है देहरादून में ही आईटी पार्क में। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट थे साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। अब हम कुछ बात करेंगे स्पोर्ट्स की, ध्यान रखिएगा उत्तराखंड स्टेट से रिलेटेड स्पोर्ट्स की हम बात करने जा रहे हैं। तो पहला पॉइंट है एशियाज हाईएस्ट स्टेडियम, मतलब एशिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा ऊंचाई पर बना हुआ स्टेडियम कौन सा है? तो वो आपका पौड़ी रांसी स्टेडियम है। ध्यान रखिएगा पौड़ी रांसी स्टेडियम, मतलब पौड़ी में मौजूद है पौड़ी का रांसी स्टेडियम, नाम क्या है? रांसी स्टेडियम। उसके बाद है अगला पॉइंट इसी में the footballer Ram Bahadur Chhetri known as China ball. ध्यान रखिएगा जो राम बहादुर क्षेत्री हैं ये एक फुटबॉलर हैं और इनको चाइना बॉल के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद त्रिलोक सिंह बसेदा, ये भी एक फुटबॉलर है और इनको आयरन बॉल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। आयरन बॉल ऑफ इंडिया कौन है? त्रिलोक सिंह बसेदा। और चाइना बॉल किसे कहा जाता है? तो राम बहादुर क्षेत्री। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स से State first international weight lifter, Uttarakhand राज्य के सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय वेट लिफ्टर कौन है? तो केसी सिंह बाबा, ध्यान रखिएगा केसी सिंह बाबा ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्तराखंड से पहले वेट लिफ्टर है। उसके बाद आपका क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कहाँ से आते हैं? तो उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले से, आप कह सकते हैं एक गांव है जिसको लवाली भी कहा जाता है, तो लवाली विलेज से बिलोंग करते हैं अल्मोड़ा के। कौन? क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी या एम एस धोनी के नाम से आप जिन्हें जानते हैं, माही के नाम से आप इन्हें जानते हैं। उसके बाद इंटरनेशनल मास्टर, मतलब मास्टर की उपाधि चेस के लिए दी जाती है, तो ध्यान रखिएगा जो आपके परिमार्जन नेगी हैं ये इंटरनेशनल मास्टर बन गए हैं, आप कह सकते हैं चेस में, ठीक है। तो चेस में ही मास्टर की उपाधि दी जाती है, तो ये आपके इंटरनेशनल मास्टर थे चेस में। उसके बाद और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये यंगेस्ट इंटरनेशनल मास्टर हैं, ध्यान रखिएगा यंगेस्ट इंटरनेशनल मास्टर। तो किस गेम की बात हो रही है? चेस की बात हो रही है, और कौन है? परिमार्जन नेगी। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स इसमें the most popular adventure sport of the state, तो cycling most popular adventure state है, स्पोर्ट है पूरे स्टेट का, उत्तराखंड राज्य का, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। First winner S A I F games held in the state, तो first winter S A I F games held in the state, ये कब और कहाँ पे मनाया गया है? उत्तराखंड राज्य में। S A I F games पहला जो winter S A I F games होते हैं, तो आप कह सकते हैं कि 10 से 16 जनवरी 2011 को औली और देहरादून में ये आयोजित किए गए हैं, first winter S A I F games. उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है the world Devbhoomi was added instead of Uttarakhand in the state sports award starting from 2013। तो उत्तराखंड का जो स्टेट स्पोर्ट्स अवार्ड है जो कि 2013 से स्टार्ट किया गया है देना, उसमें उत्तराखंड के स्थान पर देवभूमि शब्द जोड़ दिया गया है, तो मतलब अवार्ड के नाम में। तो ये देवभूमि शब्द कब जोड़ा गया है? तो आप कह सकते हैं 2015 में जोड़ा गया है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है when was the sports policy declared in Uttarakhand, तो 16 जनवरी 2006 को उत्तराखंड राज्य के लिए स्पोर्ट्स पॉलिसी डिक्लेयर की गई थी। अगला पॉइंट है देख लेते हैं, in which year was the sports academy established in Dehradun. Dehradun में स्पोर्ट्स एकेडमी कब स्टैब्लिश की गई थी? तो 2001 में स्टैब्लिश की गई थी। Where is Nehru mountaineer institute located, तो नेहरू माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट जो था वो 1965 में बनाया गया था, और कहाँ पर बनाया गया है? तो उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट, उत्तराखंड के उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद फ्रेंड्स नैनीताल माउंटेनियरिंग क्लब ये कहाँ पर है? तो ये भी आपका नैनीताल में मौजूद है, ध्यान रखिएगा, और नैनीताल से ही नाम से क्लियर है ये माउंटेनियरिंग क्लब। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है इसमें Maharana Pratap sports college in Nainital, Rajiv Gandhi international cricket stadium, football academy, ये सारी कहाँ पर लोकेटेड है? तो ये सब देहरादून में लोकेटेड है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। महाराणा, तो महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज ये आपका नैनीताल में है, बाकी राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम और फुटबॉल एकेडमी ये आपके देहरादून में है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। Rajiv Gandhi adventure sports academy, ध्यान रखिएगा, ये आपका टेहरी में मौजूद है, Rajiv Gandhi adventure sports academy.
तो यहाँ पर कंफ्यूज आप लोग मत होइएगा, Rajiv Gandhi international cricket stadium ये आपका देहरादून में है और Rajiv Gandhi adventure sports academy ये आपका टेहरी में है। आगे बढ़ अगला पॉइंट है फ्रेंड्स इसमें इंडियन मिलिट्री कॉलेज देहरादून में टोटल आपके सेवन फुटबॉल ग्राउंड्स, तीन क्रिकेट ग्राउंड्स, तीन स्क्वैश पूल्स, तीन बास्केटबॉल कोर्ट और एक आपका जिम्नास्टिक सेंटर मौजूद है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट था। इसके बाद फ्रेंड्स अब हम बात करेंगे first person in the state and the country. तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट है फर्स्ट भारत रत्न अवार्डी। तो उत्तराखंड राज्य से हम पहले व्यक्ति की बात कर रहे हैं यहाँ पर, जो कि उत्तराखंड राज्य में या पूरे कंट्री में इम्पोर्टेंस रखते हैं। तो पहला पॉइंट है फर्स्ट भारत रत्न अवार्डी, तो ये आपके थे पंडित गोविंद वल्लभ पंत 1957 में। उसके बाद आपके फर्स्ट पद्म विभूषण अवार्डी, ये थे आपके डॉक्टर घनानंद पांडे 1969 में इन्हें पहला, आप कह सकते हैं पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया था। उत्तराखंड राज्य से पहला पद्म विभूषण अवार्ड था 1969 में। साइंस के एरिया में इन्हें डॉक्टर घनानंद पांडे को पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया था। उसके बाद है पहला पद्म भूषण अवार्ड, तो ये आपका कमलेंदुमती शाह, ये आप इनको मिला था 1958 में सोशल सर्विस के लिए। तो फर्स्ट पद्मा भूषण अवार्डी थे आपके कमलेंदुमती शाह। आगे बढ़ते हैं, इसमें अगला पॉइंट है फर्स्ट पद्मश्री अवार्ड। तो फर्स्ट पद्मश्री अवार्ड मिला था छत्रपति जोशी को, वायरलेस एक्सपर्ट थे ये, पद्मश्री अवार्ड इन्हें पहला मिला था। फर्स्ट नेशनल ब्रेवरी अवार्ड, तो ये मिला था हरीश राणा को 2003 में, उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट से ये आते हैं। इसके बाद है आपका अगला पॉइंट इसमें फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्ड, बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड राज्य से पहला ज्ञानपीठ अवार्ड जो था ये आपका सुमित्रा नंदन पंत को मिला था चिदम्बरम के लिए 1968 में। फर्स्ट साहित्य एकेडमी अवार्ड आपका रस्किन बॉन्ड 1992 में। दूसरा साहित्य साहित्य एकेडमी अवार्ड जो था ये आपका लीलाधर जागुड़ी को 1997 में मिला था। इसके बाद फ्रेंड्स महिला कैटेगरी में फर्स्ट द्रोणाचार्य अवार्ड ये मिला था हंसा मनरेल को 2001 में। तो first Dronacharya award given to the women, तो वो थी आपकी हंसा मनराल। उसके बाद friends first medal recipient in the Commonwealth Games, तो ब्रॉन्ज मेडल मिला था मिडिल वेट ग्रुप में हरि सिंह को 1958 में कॉमनवेल्थ गेम्स में, ठीक है, जो कि उत्तराखंड राज्य से बिलोंग करते हैं। First medal recipient in Asian Games भी से, सेम है हरि सिंह 1958 में, यहाँ पर एशियन गेम्स में इन्हें सिल्वर मेडल मिला था मिडिल वेट ग्रुप में। और हरि सिंह को ही आप कह सकते हैं कॉमनवेल्थ में 1958 में ही ब्रोंज मेडल मिला था मिडिल वेट ग्रुप में। उसके बाद first gold medal recipient in Asian Games, तो ये आपके Padma Bahadur Malla light weight group 1962 में इन्हें मिला था। उसके बाद है आपका most gold recipient in S A I F and Commonwealth Games, तो ये हैं आपके जसपाल राणा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा गोल्ड इन्होंने रिसीव किया है एस ए I F या फिर एस ए I F और कॉमनवेल्थ गेम्स में। उसके बाद फ्रेंड्स पहला परमवीर चक्र जो विनर थे उत्तराखंड राज्य से, वो थे आपके मेजर सोमनाथ शर्मा, कुमायूं रेजिमेंट से बिलोंग करते थे। फर्स्ट परमवीर चक्र, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना होगा। दूसरा परमवीर चक्र जो था वो आपका था मेजर शैतान सिंह 1962 में। तो मेजर शैतान सिंह 1962 में इन्हें दूसरा परमवीर चक्र मिला था। तो ट्रिक अगर आपको अगर नाम भूल जाए तो ये ऐसे ट्रिक्स के बेसिस पे आप याद रख सकते हैं कि ये शैतान थे, मतलब शैतानी ज़्यादा करते थे, तो मेजर शैतान सिंह को 1962 में सेकंड परमवीर चक्र इसीलिए मिला था। पहला इसीलिए नहीं दिया गया क्योंकि ये शैतानी ज़्यादा करते। ये एक ट्रिक है, मैं बता रहा हूँ याद करने का तरीका। बाकी मेजर सोमनाथ शर्मा जो कुमायूं रेजिमेंट के हैं, इन्हें पहला परमवीर चक्र मिला। सोमनाथ हैं तो पहला इन्हें मिलेगा, और जो शैतान सिंह है इन्हें दूसरा मिलेगा। उसके बाद फ्रेंड्स पहला जो अशोक चक्र था ये आपका मिला था भवानी दत्त जोशी को, और पहला विक्टोरिया क्रॉस जो था ये मिला था दरबान सिंह नेगी को 1914 में, ठीक है। तो फर्स्ट विक्टोरिया क्रॉस जो था ये दरबान सिंह नेगी को 1914 में मिला था। उसके बाद फ्रेंड्स इसी में अगला है recipient of the state's first Devbhoomi Khel Ratna award. तो देवभूमि खेल रत्न अवार्ड जो था पहला, ये किसको मिला था? ये आपका जसपाल राणा को मिला था, जो कि एक शूटर है। और ध्यान रखिएगा सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल भी इन्होंने ही जीते हैं, है ना, एस I F या फिर जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं, अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि एस I F या कॉमनवेल्थ गेम्स में सबसे ज़्यादा गोल्ड रिसिपिएंट कौन है? जसपाल राणा, जो कि एक शूटर हैं, उत्तराखंड राज्य से आते हैं। 2013 में हम कह सकते हैं कि फर्स्ट देवभूमि खेल रत्न अवार्ड इनको ही दिया गया है, ठीक है। तो देवभूमि खेल रत्न अवार्ड को सब पहले क्या कहा जाता था? उत्तराखंड खेल रत्न अवार्ड, बाद में उत्तराखंड नाम रिप्लेस करके इसे देवभूमि नाम बोल दिया गया। उसी तरह recipient of state first Devbhoomi Dronacharya award, तो राज्य का जो पहला देव देवभूमि द्रोणाचार्य अवार्ड था वो किसे दिया गया था? तो ये एक बॉक्सर थे हरि सिंह थापा, 2013 में इन्हें ये उपाधि दी गई थी, सॉरी सॉरी ये अवार्ड दिया गया था, देवभूमि द्रोणाचार्य अवार्ड। उसके बाद friends recipient of state first Devbhoomi life time achievement award, जो Devbhoomi life time achievement award था पहला, ये किसे दिया गया था? तो ये बॉक्सर पद्म बहादुर मल्ला को दिया गया था, ठीक है। और ये जो पद्म बहादुर मल्ला हैं, इनके बारे में भी हम लोगों ने ऊपर पढ़ा है कि ये पहले गोल्ड मेडल रिसिपिएंट हैं एशियन गेम्स के, ठीक है। 1962 में लाइट वेट ग्रुप में इन्हें पद्म बहादुर मल्ला को ही एशियन गेम्स में पहला गोल्ड मेडल दिया गया। और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी, Devbhoomi life time achievement award के रिसिपिएंट भी पद्म बहादुर मल्ला ही हैं, ध्यान रखिएगा, जो कि एक बॉक्सर हैं और उत्तराखंड राज्य से आते हैं, ठीक है। 2013 में इन्हें ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया था। इसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है इसी में, recipient of the first Ramon Magsaysay award. तो पहला रैमन मैग्सेसे अवार्ड उत्तराखंड राज्य से मिला था 1982 में इन्वायरमेंट की कैटेगरी में मिस्टर चंडी प्रसाद भट्ट को। ध्यान रखिएगा, मिस्टर चंडी प्रसाद भट्ट, इन्हें पहला रैमन मैग्सेसे अवार्ड मिला था, ठीक है, 1982 में। Second Ramon Magsaysay award recipient आपके मिस्टर दीप जोशी थे 2009 में, सोशल कैटेगरी में इन्हें ये अवार्ड दिया गया था। उसके बाद first state outstanding legislature award, तो state out first state outstanding legislature award मिला था प्रकाश पंत को 2008 में, ठीक है, प्रकाश पंत को ये अवार्ड दिया गया था। First Miss India world wide सुंदरी आप कह सकते हैं, ये मिला था रितु उपाध्याय को 1977 में। और first Miss India earth recipient थी आपकी निहारिका सिंह, ध्यान रखिएगा मिस इंडिया अर्थ रह चुकी हैं 2005 में ये, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यंगेस्ट 24 ईयर हम कह सकते हैं, youngest person to climb Everest, ये उपाधि किसके नाम पे गई है? तो विनोद गौसई, उत्तरकाशी से बिलोंग करते हैं, हम कह सकते हैं he is the youngest person to climb Everest, the highest peak of the world. उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है इसी में, the first person from the state to climb Everest, पहला पर्सन, पहली पर्सन कौन है जो एवरेस्ट पर क्लाइंब किए हैं, मतलब चढ़े हैं एवरेस्ट पर जिन्होंने चढ़ाई की है, तो वो हैं आपके हरीश चंद्र सिंह रावत। 29 मई 1965 को इन्होंने एवरेस्ट की चढ़ाई की थी। और बचपन से ही हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि first women of India and state to climb Everest, तो ये आपकी मिस बछेंद्री पाल हैं, 24 मई 1984 में ये एवरेस्ट पर चढ़ी थी। तो ध्यान रखिएगा ये फर्स्ट वुमेन है, भारतीय, प्रथम भारतीय महिला हैं जिन्होंने एवरेस्ट की चढ़ाई पूरी की थी 24 मई उन्नीस सौ चौरासी को बछेंद्री पाल ने। और अगर पूछा जाए कि उत्तराखंड राज्य से पहले पर्सन कौन है जो जिन्होंने एवरेस्ट की चढ़ाई की थी, तो वो थे आपके हरीश चंद्र सिंह रावत, 29 मई 1965 में इन्होंने चढ़ाई की थी, ठीक है। उसके बाद leader of the women's team that cross the Himalayas, मतलब महिला टीम ने हिमालय को क्रॉस किया था, तो उस टीम की लीडर कौन थी? तो मिस बछेंद्री पाल थी। 4 फरवरी से 15 अगस्त 1997, आप कह सकते हैं इतना टाइम लगा था हिमालय को क्रॉस करने में। टोटल जर्नी थी आपकी 4000 किलोमीटर की, ठीक है। तो मिस बछेंद्री पाल इसकी लीडर थी ये वुमेन्स टीम की। Leader of the team crossing the Thar desert, 2000 kilometre का लंबा जो थार, थार डिजर्ट है हमारा, आ, उसको के उसकी भी लीडर कौन थी? उसकी लीडर भी बछेंद्री पाल ही थी, ध्यान रखिएगा। ये रिकॉर्ड इंटर हुआ था लिम्का बुक में 2008 में, ठीक है। उसके बाद friends world's second and Asia first young grand master कौन है? तो ये आपके परिमार्जन नेगी। पहले भी हम लोगों ने बात किया है, इंटरनेशनल मास्टर चेस में ये उपाधि दी जाती है। तो Parimarjan Negi at the age of thirteen years हम कह सकते हैं कि दुनिया के दूसरे और एशिया के पहले यंग यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं परिमार्जन नेगी, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है इसी में कि first women parliamentarian in the states parliamentary history, राज्य का राज्य की पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट की हिस्ट्री में, मतलब कंट्री की पार्लियामेंट की हिस्ट्री में जो राज्य से पहली एमपी आती हैं वो कौन है वुमेन एमपी? वो है आपकी कमलेंदु मती शाह, टेहरी से बिलोंग करती हैं, 1952 से 1957 तक ये पार्लियामेंट में रही हैं। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है इसमें first women MP after the formation of the state, Uttarakhand राज्य के बनने के बाद राज्य से पहली वुमेन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कौन है? तो वो आपकी माला राज्य लक्ष्मी शाह है। माला राज्य लक्ष्मी शाह ये आपकी टिहरी से आती हैं 2014 में, ठीक है। उसके बाद friends state first women mayor and Rajya Sabha member, मतलब उत्तराखंड राज्य की पहली महिला मेयर या फिर राज्यसभा मेंबर कौन है? तो वो आपकी मनोरमा शर्मा डोबरियाल है, ध्यान रखिएगा मनोरमा शर्मा डोबरियाल पहली राज्यसभा आप कह सकते हैं वुमेन राज्यसभा मेंबर स्टेट की उत्तराखंड राज्य की, और फर्स्ट वुमेन मेयर उत्तराखंड राज्य की वो कौन है? मनोरमा शर्मा डोबरियाल। उसके बाद friends state first war memorial जो शौर्य स्मारक है वो आपका देहरादून में है, अप्रैल 2016 में ये बनाया गया था। फर्स्ट आर्मी चीफ आपके कौन थे जो उत्तराखंड राज्य से आते हैं? विपिन चंद्र जोशी, ध्यान रखिएगा 1993 से 1994 के बीच में ये आर्मी चीफ थे विपिन चंद्र जोशी, जो कि उत्तराखंड राज्य से आते हैं। फर्स्ट नेवी चीफ आपके देवेंद्र जोशी थे और फर्स्ट वुमेन आईएएस ये आपकी ज्योति राव पांडे, ध्यान रखिएगा ज्योति राव पांडे ये आपकी फर्स्ट वुमेन आईएएस हैं उत्तराखंड राज्य से। उसके बाद फ्रेंड्स फर्स्ट दोनों इंडिया या उत्तराखंड राज्य की बात करें, दोनों में ही first women director general of police, मतलब वुमेन डीजीपी कौन थी पहली महिला डीजीपी, ये आपकी कंचन चौधरी भट्टाचार्य हैं। ये खिताब ध्यान रखिएगा इंडिया स्तर पे भी है और राज्य स्तर पे भी है, मतलब आ, इंडिया स्तर पे भी जो पहली महिला डीजीपी हैं वुमेन डीजीपी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, वो आपकी कंचन चौधरी भट्टाचार्य हैं और उत्तराखंड राज्य में भी ये पहली महिला डीजीपी हैं। उसके बाद फर्स्ट फ्रीडम फाइटर उत्तराखंड राज्य से पहला जो स्वतंत्रता सेनानी थे वो कौन थे? वो थे आपके कालू मेहरा। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उसके बाद है फ्रेंड्स अगला point, the first person to go to jail from Kumaon. 1921 में 9 महीने के लिए कुमायूं रीजन से पहले पर्सन थे जो जेल गए थे, वो थे आपके मोहन सिंह मेहता। ध्यान रखिएगा, मोहन सिंह मेहता बागेश्वर से आते हैं। उसके बाद friends first women freedom fighter to go to jail, मतलब पहली महिला स्वतंत्रता सेनानी जो कि जेल गई उत्तराखंड राज्य से, वो थी आपकी विष्णु देवी शाह। ये भी आपकी बागेश्वर से आती हैं। मतलब मोहन सिंह मेहता जो कि पहले पर्सन थे कुमायूं रीजन से जेल गए थे उसके 1921 में, वो थे आपके मोहन सिंह मेहता। और अगर पूछा जाए पहली महिला वुमेन या महिला स्वतंत्रता सेनानी या फिर वुमेन फ्रीडम फाइटर जो जेल गई, वो थी आपकी विष्णु देवी शाह, और दोनों ही लोग बागेश्वर से आते हैं। उसके बाद first initiator of Chipko movement, Chipko movement की इनिशिएटर कौन थी? पहली इनिशिएटर वो थी आपकी गौरा देवी। ध्यान रखिएगा गौरा देवी, ठीक है। उसके बाद first initiator of friendship movement, तो ये थे आपके Kalyan Singh Rawat. First to get decorate degree directorate doctorate degree in Hindi stenography, Hindi stenography में पहली डॉक्टरेट डिग्री किसको मिली थी? तो गोपाल दत्त बिष्ट। ध्यान रखिएगा उत्तराखंड राज्य से पहली डॉक्टरेट डिग्री हिंदी स्टेनोग्राफी में गोपाल दत्त बिष्ट के नाम पर दर्ज है। Youngest eminenter of the country and state, तो ये थे आपके अमन रहमान, ठीक है, दून से आते हैं अमन रहमान। अगला है first to get doctorate degree in Hindi subject, Hindi subject में पहली डॉक्टरेट डिग्री उत्तराखंड राज्य से किसको दी गई? तो डॉक्टर पीताम्बर दत्त भारतवाल। ध्यान रखिएगा डॉक्टर पीताम्बर दत्त भारतवाल, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है first poet of Kumaon region. Kumaon region से पहले कवि कौन थे? तो वो थे आपके लोकनाथ या फिर लोकरत्न पंत, ठीक है, गुमानी पंत के का टाइटल भी इनको दिया गया था, लोकनाथ या लो, लोकरत्न पंत, और इनका टाइटल था गुमानी पंत। ये कुमायूं रीजन से पहले कवि थे। इसके बाद अगला पॉइंट है स्टेट फर्स्ट न्यूज़पेपर, राज्य का पहला न्यूज़पेपर कौन है? तो द हिल्स है, मसूरी में पब्लिश होता था 1842 में। तो स्टेट का पहला न्यूज़पेपर द हिल्स. उसके बाद स्टेट फर्स्ट डेली पेपर कौन सा था? तो वो था आपका माउंटेन, ठीक है, स्टेट फर्स्ट जो डेली पेपर था वो था आपका mountain. India first agricultural university, Bharat की पहली, भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय, तो ये आपका Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology. ध्यान रखिएगा पंत नगर नैनीताल में 1960 में बनाया गया था Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology. ये उत्तराखंड राज्य ही नहीं अपितु पूरे इंडिया में भी पहला एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी था। उसके बाद फ्रेंड्स स्टेट फर्स्ट म्यूजियम 1914 में बनाया गया था देहरादून फॉरेस्ट म्यूजियम।
तो देहरादून फॉरेस्ट म्यूजियम ये आपका उत्तराखंड राज्य का पहला म्यूजियम था, 1914 में बनाया गया था। First institute and museum related to geology, geology से रिलेटेड पहला इंस्टीट्यूट या म्यूजियम कौन सा है? तो Wadia institute of geo sciences, Wadia institute of geo sciences ये आपका देहरादून में। फर्स्ट रजिस्टर्ड पब्लिक स्कूल ये आपका द दून स्कूल है, 1935 में बनाया गया था। एशिया का पहला गार्डन अगर आता है तो जिम कॉर्बेट, जिसे हम आज नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं, तो जिम कॉर्बेट 1936 में इसे हैले नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो मतलब ये इस्टेब्लिश किया गया था तो इसका नाम था हैले नेशनल पार्क, बाद में इसका नाम बदल के जिम कॉर्बेट कर दिया गया। तो एशिया का पहला गार्डन भी ये कहा जाता है, पूरे एशिया का, एशिया महाद्वीप का। उसके बाद friends India first institute for veterinary and research, तो भारत का पहला वेटनरी और रिसर्च इंस्टीट्यूट कौन सा था? तो the imperial bacteriological laboratory Mukteshwar Naini में। ठीक है, 1893 में स्टेब्लिश किया गया था। सिंस 1925 इसको रीनेम कर दिया गया था imperial institute of veterinary research, Indian veterinary research institute के नाम से। ठीक है, इंडिपेंडेंस के बाद इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट के नाम से इसे जाना जाने लगा। उसके बाद friends India first institute for forest education, forest education के लिए राष्ट्रीय स्तर पर पहला इंस्टीट्यूट कौन सा था? तो वो आपका था फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून। 1878 में स्टेब्लिश किया गया था। 1884 से इसको इंपीरियल फॉरेस्ट कॉलेज के नाम से जाना गया। उसके बाद फ्रेंड्स इंडियन फॉरेस्ट कॉलेज नाम दिया गया आज़ादी के बाद। उसके बाद फ्रेंड्स अगला है India first organisation for land survey and map survey department of India. तो ये स्टेब्लिश हुआ था कलकत्ता में 1767 में, और फिर आपको ये शिफ्ट कर दिया गया देहरादून में 1942 के बाद से। ठीक है, तो भारत का पहला आप कह सकते हैं लैंड सर्वे ऑर्गेनाइजेशन या फिर मैप सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, जिसको सर्वे डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, पहले स्टेब्लिश हुआ था कलकत्ता में 1767 में, उसके बाद 1942 से ये देहरादून में स्टेब्लिश कर दिया गया। इसके बाद friends state first state medical research institute, राज्य का पहला मेडिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कौन सा है? तो Veer Chandra Singh Garhwali medical research institute, Veer Chandra Singh Garhwali medical research institute, ये आपका पौड़ी श्रीनगर में मौजूद है, 2008 में स्टेब्लिश किया गया था। स्टेट फर्स्ट ऑप्थेल्मोलॉजी सेंटर, ये आपका Mahatma Gandhi centenary centre for ophthalmology, ये आपका देहरादून में है। ठीक है, तो ये राज्य का पहला ऑप्थेल्मोलॉजी सेंटर है। उसके बाद फ्रेंड्स वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट पिलग्रिमेज, दुनिया का सबसे लंबा पिलग्रिमेज कौन सा है? तो ये आपका नंदा देवी राज्यत यात्रा है, 280 किलोमीटर की है पैदल यात्रा, 1919 से 20 दिन लगते हैं इस यात्रा में। ठीक है, तो नंदा देवी राज्यत यात्रा 280 किलोमीटर की पैदल यात्रा है, तो दुनिया की सबसे लंबी पिलग्रिमेज आप कह सकते हैं। उसके बाद friends largest temple group in the state, Uttarakhand राज्य में सबसे बड़ा टेम्पल ग्रुप कौन सा है? तो ये आपका जगेश्वर है अल्मोड़ा में, ध्यान रखिएगा। हाईएस्ट टेम्पल अगर पूछा जाए तो हाईएस्ट टेम्पल आपका तुंगनाथ है रुद्रप्रयाग में। ठीक है, जो सबसे ऊंचाई पर है तुंगनाथ रुद्रप्रयाग में।
उसके बाद फ्रेंड्स सब देख लेते हैं largest in the state of Uttarakhand, Uttarakhand राज्य में सबसे बड़ा, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट है इसमें टॉलेस्ट माउंटेन पीक, हाइट के हिसाब से, ऊंचाई के हिसाब से सबसे ऊंचा माउंटेन पीक कौन सा है, तो वो आपका नंदा देवी है, सात हज़ार आठ सौ सोलह मीटर का। उसके बाद फ्रेंड्स रिवर की बात की जाए लेंथ के हिसाब से तो लार्जेस्ट रिवर कौन सी है, तो वो आपकी काली नदी है। झील की बात की जाए लेक की, तो ये आपकी भीमताल है। डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए एरिया के हिसाब से largest district of the state of Uttarakhand, तो ये आपका उत्तरकाशी है। नेशनल पार्क की बात की जाए largest national park of the state of Uttarakhand, तो ये आपका गंगोत्री नेशनल पार्क है। Largest district with the highest rural population अगर बोला जाए तो रुद्रप्रयाग में 98 परसेंट रूरल पॉपुलेशन के साथ रुद्रप्रयाग नंबर एक, नंबर वन पे है, ठीक है। उसके बाद अगर अर्बन पॉपुलेशन की बात की जाए सबसे ज़्यादा तो आपका देहरादून है 53 परसेंट अर्बन पॉपुलेशन के साथ। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी किस डिस्ट्रिक्ट के है, हरे, मतलब उत्तराखंड राज्य के, तो वो आप कह सकते हैं सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी हरिद्वार की है 612, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन, ये वाला टेबल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बार इनसे क्वेश्चन बन चुके हैं। और यहाँ पर ये उन सारे क्वेश्चंस को इंक्लूड करके हम लोग चल रहे हैं जो ऑलरेडी प्रीवियस ईयर में पूछे आ चुके हैं ukpsc में। बासमती प्रोड्यूसिंग डिस्ट्रिक्ट, सबसे ज़्यादा बासमती किस जिले में प्रोड्यूस होता है, तो आपका देहरादून है। सबसे हाइट के हिसाब से सबसे बड़ा डैम कौन सा है, तो आपका टेहरी डैम है। उसके बाद फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर हाई एल्टीट्यूड टेम्पल जो है, अभी हम लोगों ने बात की तुंगनाथ टेम्पल, ठीक है। उसके बाद सबसे बड़ा रोपवे आपका जोशी मठ से लेकर औली तक है, ध्यान रखिएगा जोशी मठ से औली तक का जो रोपवे है वो सबसे बड़ा है। लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट विद भू भूतन भूतंतिक ट्राइब, भूतंतिक ट्राइब सबसे ज़्यादा किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो आपका पिथौरागढ़ है। जौनसरी ट्राइब किस जिले में सबसे ज़्यादा है, तो आपका देहरादून है। बोक्सा ट्राइब आपकी सबसे ज़्यादा उधम सिंह नगर में है, ध्यान रखिएगा उधम सिंह नगर में बोक्सा ट्राइब सबसे ज़्यादा है। उसके बाद अगर वनराजी ट्राइब की बात करें तो ये आपकी सबसे ज़्यादा पिथौरागढ़ में है। थारू ट्राइब सबसे ज़्यादा उधम सिंह नगर में है, मतलब बुक्सा और थारू अक्सर ये साथ साथ ही निवास करते हैं, बुक्सा और थारू, तो ये दोनों ही उधम सिंह नगर में सबसे ज़्यादा है। उसके बाद सबसे बड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका केदारनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उत्तराखंड राज्य में। और सबसे ऊंचाई पर जो स्टेडियम बनाया गया है, पहले भी हम लोग बात कर चुके हैं, पौड़ी में बनाया गया है रांसी स्टेडियम। रांसी स्टेडियम जो है ये सबसे बड़ा है उत्तराखंड राज्य का हाई एल्टीट्यूड स्टेडियम है, मतलब सबसे ऊंचाई पर है, सबसे बड़ा नहीं है, सबसे ऊंचाई पर जो स्टेडियम बनाया गया है वो आपका रांसी स्टेडियम है पौड़ी पर। उसके बाद फ्रेंड्स सबसे बड़ा ट्राइबल ग्रुप अगर उत्तराखंड राज्य में पूछा है तो आपका जौनसरी है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, सबसे बड़ा ट्राइबल ग्रुप आपका जौनसरी ही है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं with respect to the culture as far as state of Uttarakhand is concern, तो आइए देख लेते हैं। Garhwal region and Kumaon region and Jaunsar region are the major cultural regions of the Uttarakhand. Garhwal, Kumaon और जौनसर ये मेजर कल्चरल रीजन हैं उत्तराखंड राज्य के, ठीक है। उसके बाद वैली ऑफ फ्लावर जो कि 2005 में बनाया गया, नंदा देवी रिजर्व ये आपका 1988 में बनाया गया था। They are the tangible heritage of the state and which are included in the UNESCO world heritage list. UNESCO world heritage list में इंक्लूडेड टेंजिबल हेरिटेज जो है स्टेट की वो कौन सी है? वैली ऑफ फ्लावर 2005 में इंक्लूड किया गया और नंदा देवी जो रिजर्व है 1988 में। उसके बाद फ्रेंड्स इनटेंजिबल अगर बात की जाए इनटेंजिबल हेरिटेज की, तो जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में इंक्लूडेड है, तो वो आपकी, अ, रम्मन उत्सव हो जाएंगी 2009 में, कुंभ मेला हो जाएगा 2017 में इंक्लूड किया गया था, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स हिमालयन कल्चरल सेंटर जो है, अ, 2010 में, अ, is at Garhi cantt Dehradun. ध्यान रखिएगा हिमालयन कल्चरल सेंटर जो है ये आपका 2010 में बनाया गया था, अ, गरही कैंट देहरादून में। उसके बाद for the development of culture Sanskrit Sahitya and Kala Parishad has been established in Dehradun in 2004। तो कल्चर, कल्चर के डेवलपमेंट, सांस्कृतिक विकास के लिए संस्कृत साहित्य और कला परिषद इसको एस्टेब्लिश किया गया था देहरादून में 2004 में। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद फ्रेंड्स जो संस्कृत संस्थान है इसको एस्टेब्लिश किया गया था हरिद्वार में for the development of Sanskrit language. Sanskrit language के डेवलपमेंट के लिए संस्कृत संस्थान को एस्टेब्लिश किया गया था हरिद्वार में। और थियोरेटिकल आर्ट्स के डेवलपमेंट के लिए रंगमंडल को एस्टेब्लिश किया गया था देहरादून और अल्मोड़ा में। तो ध्यान रखिएगा संस्कृत संस्थान का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था for the development of Sanskrit language in Haridwar and theoretical art जो है, थिएटर, थिएटरिकल जो आर्ट्स हैं, थियोरेटिकल नहीं है, थिएटरिकल आर्ट्स जो हैं, मतलब थिएटर से रिलेटेड है ये, इसके डेवलपमेंट के लिए रंगमंडल, अ, एस्टेब्लिश किया गया था देहरादून और अल्मोड़ा में। तो ये दोनों पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मतलब आपसे सिंपल पूछ लिया जाए, ये पूछा जा सकता है कि रंगमंडल कहाँ पर मौजूद है या कहाँ पर एस्टेब्लिश किए गए थे, अ, थिएटी, अ, थिएटरिकल आर्ट्स के डेवलपमेंट के लिए, तो वो आपका देहरादून और अल्मोड़ा हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है the academy of Natya and Sangeet has been established on nineteen of October 2002 at, uh, Phalsima Almora. Uh, Phalsima Almora में 2002 में, अ, एकेडमी ऑफ नाट्य एंड संगीत को एस्टेब्लिश किया गया था 19 अक्टूबर को। उसके बाद फ्रेंड्स उदय शंकर नृत्य एंड नाट्य एकेडमी, उदय शंकर, यहाँ पर आप देख सकते हैं उदय शंकर नृत्य एंड नाट्य एकेडमी, इसको एस्टेब्लिश किया गया था अल्मोड़ा में 2003 में। तो ये वाला पॉइंट पहले भी एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए इसको स्पेशली याद रखिएगा। उदय शंकर नृत्य एंड नाट्य एकेडमी ये आपका अल्मोड़ा में 2003 में एस्टेब्लिश किया गया था। उसके बाद फ्रेंड्स There are three colleges of Bhatkhande Hindustani, Bharat Khande आप कह सकते हैं, भतखंडे लिखा हुआ है, Bharat Khande Hindustani music institute in Dehradun, Almora and Pauri. मतलब तीन कॉलेज हैं भारत खंडे हिंदुस्तानी म्यूजिक इंस्टीट्यूट के, देहरादून, अल्मोड़ा और पौड़ी में। Institute of folk arts was established in Almora. Almora में institute of folk art establish किया गया था। Uttarkashi and Gewar region Almora are called Rangilo Barant. ध्यान रखिएगा, जो उत्तरकाशी और गेवार रीजन है अल्मोड़ा का, उसे रंगीलो बरंत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे उत्तराखंड राज्य से रिलेटेड जो आगे छूट गए थे यूपी यूके static gk से रिलेटेड, जो कि यहाँ पर डिस्कस ऑलरेडी हम लोगों ने कर दिया है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे उत्तराखंड के हिस्टोरिकल एस्पेक्ट को, उत्तराखंड की हिस्ट्री को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसमें हम लोग प्री हिस्ट्री से लेकर के मॉडर्न तक आएंगे। Okay friends, so thank you so much for participating in this session.